नमस्कार, TRAINS AND TRAVEL में आपका बहुत बहुत स्वागत है। ये निगोही का आउटर है जिधर से हम आपको ये व्यू दिखा रहे हैं और ये वीडियो भेजा है हमको हमारे रेल रिपोर्टर विपिन वर्मा ने। रेल इलेक्ट्रिफिकेशन के कार्य पीलीभीत शाहजहांपुर रेलखंड पर तेज़ हो गए हैं। जैसा पूर्व में भी हमने आपको वीडियोस में दिखाया कि किस प्रकार से खीरिया खुर्द हॉल्ट के पास ओएचई मास्ट तेज़ी से डाले जा रहे हैं वहाँ पर फाउंडेशन बना करके, और जो शहबाज नगर से निगोही के बीच का सेक्शन रह गया था जहाँ पर बीच में कुछ फाउंडेशंस बनानी बाकी थी, वहाँ पर भी अब कार्य तेज़ हो गए हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि वायरिंग का काम आजकल फाइनल किया जा रहा है निगोही में काफ़ी तेज़ी के साथ। यहाँ पर आप देख सकते हैं किस प्रकार से क्रॉस बार्स वगैरह लग गई हैं, ऊपर तार आपको यहाँ पर नज़र आ रहा होगा। तो कार्यों में तेज़ी आ गई है क्योंकि नवंबर तक कोशिश हो रही है, दीपावली तक या मिडिल ऑफ नवंबर तक, कि जो वायरिंग का काम है ये पूरा कर लिया जाए शाहजहाँपुर तक, ताकि फिर बाद में जो एसएसपी वगैरह का कार्य है उसको पूरा किया जाए, साथ-साथ पावर सप्लाई का, ताकि जो पच्चीस हज़ार वोल्ट का करंट है वो इन तारों में पहुंच सके। जिसके बाद ये सेक्शन जब एनर्जाइज हो जाए तो उसके बाद फिर लोको ट्रायल कराया जाए और उसके बाद फिर कमिश्नर रेलवे सेफ्टी से रिक्वेस्ट की जाए कि वो आकर के निरीक्षण करें, ताकि फिर आगे ई लोको से रेलगाड़ियों के संचालन का रास्ता साफ हो सके। तो यहाँ पर काफ़ी तेज़ी से ग्रीन पावर कंपनी अब रफ्तार के साथ कार्य को कर रही है। बीच में थोड़ा डिले हो गया था, कार्य धीमा भी पड़ गया था और जैसा आप सब जानते हैं कोरोना के चक्कर में प्रोजेक्ट्स ऑलरेडी बहुत लेट हो गए हैं, डिले हो गए हैं। ट्रैक वगैरह सब फिट है, आजकल मालगाड़ियाँ भी आए दिन आती रहती हैं, वैगन ट्रेन्स कोयला लेकर के। तो शाहजहाँपुर की दिशा से जो अब लोडेड वैगन ट्रेन्स आ रही हैं निरंतर बीसलपुर और आगे भोपतपुर की दिशा में, तो ये भी एक अच्छा साइन है बहुत कि आने वाले समय में, क्योंकि सेक्शन पर अब आवाजाही शुरू हो गई है तेज़ रफ्तार के साथ, तो उम्मीद की जा रही है कि फिर यात्री गाड़ियों के संचालन का नोटिफिकेशन भी अब जल्द आ जाए, जिसका बहुत लंबे समय से लोग अब प्रतीक्षा कर रहे हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं सामने आपको वैगन ट्रेन नज़र आ रही होगी और स्टेशन पर क्या कुछ चल रहा है वो भी अभी हम आपको नज़दीक से दिखाएंगे। यहाँ पर काफ़ी सारे टेक्निकल स्टाफ के जो लोग हैं ग्रीन पावर कंपनी के, वो लगे हुए हैं। कार्यों को निरंतर तेज़ी से उसकी फिनिशिंग हो रही है। जो यहाँ पर वायरिंग वगैरह हो गई है उसके कार्यों को पूरा किया जा रहा है ताकि डिले और ना हो प्रोजेक्ट में, क्योंकि बीच में अभी छुट्टियाँ पड़ेंगी, जैसा आप सब जानते हैं दीपावली आएगी। यहाँ पर ट्रांसफार्मर आप देख सकते हैं, ओएचई मास्ट के ऊपर आपको दिख रहा होगा, साइड में जो पोल लगाया गया है उस पर एक ट्रांसफार्मर भी रखा हुआ है। आप इधर से देखिए किस प्रकार से यहाँ पर वायरिंग वगैरह का काम है। ये देखिए, अब हम आपको पैदल पुल के ऊपर से दृश्य दिखा रहे हैं।
आप देख सकते हैं क्रॉस बार्स पर यहाँ पर किस प्रकार से चीज़ों को फाइनल किया जा रहा है, कार्य को पूरा किया जा रहा है, लोग लगे हुए हैं निरंतर। सुरक्षा की जो जाली है उसको देखिए लगा लिया गया है, उस पर पेंट चल रहा है। अभी जितने भी ट्रैक्स हैं इनके ऊपर फुट ओवर ब्रिज पर ये जो सुरक्षा की जाली लगाई जाती है ये बहुत इंपॉर्टेंट होती है सुरक्षा की दृष्टि से, ताकि कोई भी यहाँ से गिरे अगर या कोई हादसा ना हो। नीचे पच्चीस हज़ार वोल्ट का करंट जब दौड़ेगा, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड वोल्ट से ये चार्ज हो जाएगी लाइन, तो सुरक्षा जाली भी है। यहाँ से सारे ट्रैक्स का आपको व्यू ऊपर से नज़र आ रहा होगा। देखिए किस प्रकार से यहाँ पर स्टाफ लगा है, देखिए वेल्डिंग हो रही है, उसको वेल्ड किया जा रहा है, फिक्स किया जा रहा है। जो सुरक्षा जाली है यहाँ पर दोनों ही दिशाओं में पैदल पुल के ऊपर से, और स्टाफ सामने आप देख सकते हैं। देखिए किस प्रकार से यहाँ पर जो वायरिंग है उसको फाइनल किया जा रहा है। होल्डर्स के अंदर, ब्रैकेट्स के अंदर उसको वायर को फंसा करके फिर देखिए किस तरह से बांधा जा रहा है। यहाँ पर काफ़ी सारे वर्कर्स आपको दिख रहे होंगे, कुछ क्रॉस बार्स के ऊपर भी आपको नज़र आ रहे होंगे, लोग चढ़े हुए हैं, आगे भी चढ़े हुए हैं, कार्य हो रहा है। और पैदल पुल के ऊपर भी देखिए तेज़ी के साथ अब कार्यों को पूरा किया जा रहा है, जो कि बहुत अच्छा साइन है, क्योंकि अगर प्रोजेक्ट डिले होता है, छुट्टियां आ जाती हैं बीच-बीच में, तो फिर वो चीज़ फर्दर डिले होती ही चली जाती है। तो समय से प्रोजेक्ट को पूरा होना भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कहीं ना कहीं जब डिले होता है प्रोजेक्ट में तो प्रोजेक्ट की जो लागत है, कॉस्टिंग जिसको हम कहते हैं, वो धीरे-धीरे बढ़ती जाती है कहीं ना कहीं। तो ये अंत में जा कर के जो भरपाई इसकी होती है वो हमारे और आपके पैसे से ही होती है। जो जनता का पैसा है, टैक्स पेयर्स मनी है, उस पैसे से ही ये सारे प्रोजेक्ट्स पूरे होते हैं। तो फिर वो वेस्ट ऑफ मनी आप कह सकते हैं, उसमें पैसे की बर्बादी है। अगर कॉस्टिंग ऊपर जाती है किसी भी प्रोजेक्ट की तो एक प्रकार से उसको आप नुकसान ही मानिए, नुकसान ही समझिए, क्योंकि टैक्स पेयर्स मनी से ही सारे जितने भी इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स हैं सरकार कराती है, उसकी आमदनी हम जैसे लोगों से ही आती है, चाहे टिकट के ज़रिए आए, चाहे प्लेटफॉर्म टिकट हो, सर्विस टैक्स हो। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, ऊपर से हम आपको पूरा दृश्य एक दिखा रहे हैं, नज़ारा निगोही स्टेशन पर किस प्रकार से यहाँ पर कार्य हो रहा है। ये देखिए आप इधर का साइड में भी जो ट्रैक्स हैं किस प्रकार से वायरिंग वगैरह यहाँ पर कर ली गई है और इसको फाइनल किया जा रहा है। बहरहाल काफ़ी सारे स्टाफ के लोग यहाँ पर लगे हुए हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं वैगन ट्रेन सामने से अब आ रही है धीमे धीमे। तो मालगाड़ियों का आना जाना लगा हुआ है अब निरंतर, जब से शाहजहाँपुर से रूट लिंक हो गया और पहली बार वैगन ट्रेन आई थी कोयला लेकर के, तब से अब तक निरंतर हफ्ते में एक दो मालगाड़ियाँ आ ही जाती हैं। तो ये अच्छी खबर है, ये अच्छी बात है। देखने में भी यहाँ पर सेक्शन पे अब एक हलचल रहती है, एक्टिविटी रहती है, सेक्शन डेड नहीं है कि सिर्फ स्टाफ बैठा है और कुछ हो नहीं रहा। अब कम से कम ये है कि जो स्टाफ है वो कार्यरत यहाँ पर, वो भी अब बिज़ी हो गया है, क्योंकि रात दिन मालगाड़ी का कोई समय फिक्स नहीं होता है वैगन ट्रेन का आने का। तो अब चूँकि निरंतर वैगन ट्रेन्स आ रही हैं तो अब लोगों की उम्मीद भी है और लोग आशा भी कर रहे हैं कि इस बाबत अब डीआरएम साहब हमारे इज़्ज़त नगर मंडल के आशुतोष पंत जी अब कुछ प्रोएक्टिव कदम जिसको कहते हैं उठाना चाहिए। रेलवे बोर्ड को पत्राचार करें, कॉरस्पॉन्डेंस करें और पूछें भाई कब तक नोटिफिकेशन आएगा। अगर वहाँ पर भेज दिया है इन्होंने प्रपोजल जो टाइम टेबल आ चुका है, या जीएम साहब से बात करें कि आखिर उद्घाटन कब होगा और कौन इनॉग्रेशन करेगा और कहाँ पर होगा, शाहजहाँपुर में होगा या फिर पीलीभीत में फंक्शन होगा, क्योंकि बहुत डिले ऑलरेडी हो चुका है। तो ये आप देख सकते हैं सामने से अब वैगन ट्रेन जा रही है। एक छोटा सा व्यू इसका भी वीडियो में साथ में। कोयला लेकर के निरंतर वैगन ट्रेन्स आ रही हैं अब, और बस लोगों को अब इंतज़ार है कि इस रेलखंड पर अब यात्री गाड़ियां कब दौड़ेंगी, उनके दर्शन कब होंगे, आप कह सकते हैं। अब यही एक यक्ष प्रश्न रह गया है। अब देखना होगा कि उद्घाटन की तारीख कब आती है, क्योंकि नई ट्रेन चलेगी, पहली बार चलेगी यात्री गाड़ी, तो उसका विधिवत उद्घाटन होगा, बाकायदा इनॉग्रल सेरेमनी होगी। अब वो देखना होगा पीलीभीत में होगी या शाहजहाँपुर में की जाएगी और कहाँ के सांसद झंडी दिखाएंगे। उम्मीद पीलीभीत से ही ज़्यादा है कि पीलीभीत जंक्शन पर ही फंक्शन होगा और शायद वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के ज़रिए फ्लैग ऑफ किया जाए ट्रेन को। विलंब नहीं होना चाहिए क्योंकि ऑलरेडी बहुत देर हो चुकी है। लोग लोग जो है महंगा टिकट लेकर के बस का जा रहे हैं, यात्रा कर रहे हैं, बहुत बार हम इस पर कह चुके हैं। तो अब थोड़ा सा जागरूकता आनी चाहिए हमारे रेल अधिकारियों में भी, उनको भी समझना चाहिए। दिवाली नज़दीक आ रही है तो उससे पहले कोशिश करें रेलगाड़ी को देने की, ताकि एक तोहफ़ा जनता को मिल जाए ट्रेन्स का दीपावली से पहले। यही उम्मीद के साथ हम यहाँ पर अपनी बात समाप्त करेंगे और आप इस जाती हुई वैगन ट्रेन का व्यू देखिए। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आया होगा।
बहुत भीड़ लग जाता हमारे पत्थर है इसमें बेलास।
कहाँ जावे?
सब गिट्टी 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 पत्थर।
आई से है?
हाँ।
दूसरी लाइन पे यहाँ डालने के ले जाते ही
हाँ ले गया मैं कहूँ।
जो उतना जाते तो जो जे है तो यहाँ वाली लाइन।
हाँ सही पहचाने थे।
अरे जो पीछे वाला है जो है ना फतेह।
तीन मिनट के लगा।
खड़ा।
क्रॉसिंग फटकिया बंद थी ना बहुत जाम लग जाते वहाँ। अब रोड ना बनो रोड बन जाए फिर तो और ज़्यादा जाम लगी करे।
ऊपर